Very good morning to all of you. Twenty third of April 2024 आज 3:50 के अराउंड हुई थी मेरी सुबह। कई दिन ना ऐसे निकल जाते हैं कि हमने सोचा ही नहीं होता कि दिन ऐसे भी जाएंगे। आज का दिन मेरा पता नहीं कुछ अजीब सा ही था सुबह से ही, मतलब मेरा बुक वाली पढ़ाई करने का मन नहीं था सुबह सुबह, तो मैंने करंट अफेयर से स्टार्ट किया और मेरा पूरा दिन मोस्टली करंट अफेयर ही रहेगा। बस थोड़ा सा जो मेरा ऑप्शनल है ना सोशियोलॉजी, वो मैंने पढ़ा है थोड़ी देर आज, और पॉलिटी को मैंने टच भी नहीं किया आज। आज का दिन मेरा पूरा इमोशनली जाने वाला है, अनप्रिडिक्टेबल दिन पूरी तरीके से, जो सोचा नहीं वो चीज़ें होती गई और सरप्राइजिंग भी रहा एक मोमेंट। मैं सब कुछ शेयर करूंगी आगे चल के वीडियो में आपके साथ। तो अभी ले लेते हैं आप सबके कमेंट्स। किसी ने पूछा है कि ज्योग्राफी की बुक को सजेस्ट करिए। वैसे तो मैंने ज्योग्राफी स्टार्ट नहीं किया, लेकिन बोला जाता है कि इलेवंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी सबसे मेन होती है ज्योग्राफी की, उसके बाद आप कोई भी स्टैंडर्ड बुक ले सकते हैं, लेकिन एनसीईआरटी आप जरूर करें। आप लोगों ने मुझसे पूछा है अपने टारगेट के बारे में, लेकिन जेन्युइनली ट्रूथ बता रही हूँ मैं, जो टारगेट मैंने बनाए थे ना, मैं उसमें खुद मैं बहुत पीछे चल रही हूँ। तो मुझे लग नहीं रहा कि मैं मुझे अपना टारगेट अभी आपके साथ शेयर करना चाहिए। मैंने कुछ टाइम पहले कम्युनिटी पोस्ट पे शेयर किया था, वो जाके देख सकते हैं। उसमें मेरा पॉलिटी मार्च में ख़त्म हो जाता, लेकिन अभी अप्रैल एंड आ चुका है, लेकिन मेरा पॉलिटी ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा, क्योंकि मैंने बीच में ही आंसर राइटिंग स्टार्ट कर दी। मेरे खुद के टारगेट मैंने चेंज कर लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ना कोई भी वीडियो हम देखते हैं स्ट्रेटजी वाली, तो हमें मिलता है कि हमें ना ये जो मेंस है वो साथ के साथ लेके चलना चाहिए, है भी सही, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आंसर राइटिंग जब करती हूँ तो उसमें ही टाइम निकल जाता है। क्यों आप लोग मुझसे ऐसे सवाल करते हो ना कि हम एक सब्जेक्ट करते हैं उसमें ही अटके रह जाते हैं, तो ये सब सिचुएशन ना सबके साथ होती है। और फर्स्ट अटैम्प्ट है, पहली बार है, चीज़ें मैं भी ऐसे ही सीख रही हूँ जैसे आप लोग सीख रहे हैं, गलतियाँ कर करके, लेकिन कहीं ना कहीं फिर लगता है कि यार कहीं गलतियाँ ज़्यादा ना हो जाएं, इसलिए हम हमें थोड़ा बैलेंस बना के चलना होता है, खुद को चेक करते रहना होता है। तो इसलिए मैं फिर वापस ना, इसलिए मेरा मूड थोड़ा सा आज ऐसे है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं आंसर राइटिंग पे टिकी रहूँ या पहले अपना प्री स्पेसिफिक सब्जेक्ट को कंप्लीट कर लूँ, कहीं ऐसा ना हो मेरे साथ कि भैया हम मेन्स की आंसर राइटिंग करते रह गए या फिर दोनों की इंटीग्रेटेड तैयारी करते रह गए और प्री के लिए जो सब्जेक्ट हमें चाहिए थे वो ही हमारे एंड तक कंप्लीट नहीं हो रहे, और अभी तो सी सेट भी लेके चलना है साथ में, और फिर बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी करने के लिए, तो मुझे खुद नहीं समझ में आ रहा। मैं एक बार अच्छे से समझ लूँ, फिर आप लोगों के साथ वो चीज़ें, वो जो टारगेट है या फिर जो भी हमारा प्लान है वो शेयर जरूर करूँगी।
किसी ने लिखा है कि दी मेरे तीन बच्चे हैं और उम्र तीस साल है, मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है, क्या मैं दोबारा से पढ़ाई स्टार्ट कर सकती हूँ? बिल्कुल डियर, बिल्कुल कर सकते हैं पढ़ाई स्टार्ट, लेकिन प्रॉब्लम बहुत सारी आएंगी। पहले ही अपना माइंड मेकअप करके चलना, स्टार्टिंग थोड़े थोड़े टाइम देके करना, तीन बच्चे हैं उनको संभालना। लेकिन यार आजकल मुझे नहीं पता इसमें कितनी सच्चाई कितनी नहीं है कि गवर्नमेंट जॉब में कुछ ऐसा बच्चों का चला हुआ है कि दो बच्चे वाले गवर्नमेंट एग्जाम दे सकते हैं। मुझे सीरियसली सीरियसली बिल्कुल भी नहीं पता। कमेंट में ही किसी ने मुझसे पूछा था, इवन मैं उनको रिप्लाई भी नहीं कर पाई, क्योंकि जिस चीज़ के बारे में मैं श्योर नहीं हूँ मैं उस चीज़ के बारे में रिप्लाई नहीं कर सकती, और इसलिए मैंने किया भी नहीं। लेकिन आपको मैं वैसे बता रही हूँ, एज ए सिस्टर आप समझ लीजिए, जैसे हम आपस में बात करते हुए वैसे बोल देते हैं ना कि यार आजकल ऐसा सुनने में आ रहा है, तो मुझे भी ऐसा सुनने में आया है, मतलब कमेंट्स में ऐसा देखने में आया कि ऐसा कुछ है, लेकिन मैं इस चीज़ से बिल्कुल भी वाकिफ़ नहीं हूँ। तो इस चीज़ को एक बार आप देख लेना कि क्या कुछ ऐसा है या फिर सब भ्रम भांति चली हुई है, मुझे कुछ आइडिया नहीं है। लेकिन हाँ, आप अपनी पढ़ाई किसी भी एज में, किसी भी दौर में शुरू कर सकते हैं। स्टार्टिंग में मुसीबतें आती हैं, मुश्किल आती हैं, इतना आसान नहीं है। मैं फिर बोलूँगी, बिल्कुल आसान नहीं होगा, मुश्किल होगा, लेकिन मुश्किल आपको पार पा जानी है। अगर पार पा जाओगे तो फिर अपनी पढ़ाई आप और अपने सपने पूरे कर ले हुए। किसने लिखा है कि क्या मैं नाइट कॉर्पोरेट जॉब के साथ पढ़ाई कर सकता हूँ? जी, करने को कर भी सकते हो और नहीं करने को ना भी, डिपेंड करता है आप पे कि आप में कितनी लगन है और आप अपनी नींद कितनी कम कर सकते हैं, क्योंकि टाइम तो वही चौबीस घंटे रहने वाला है। अब उस चौबीस घंटे में आप कहाँ पे उसको यूटिलाइज करते हो वो आप पे डिपेंड करता है। किसी ने बोला है कि दी सुबह पढ़ती हूँ तो नींद आती है, क्या करूँ? वैसे मेरे पास ना एक छोटी सी ट्रिक है, लेकिन पता नहीं अभी आपकी नीयत में खोट होगा तो वो ट्रिक आपके लिए मतलब एक मतलब बुरी साबित होगी, मैं ये कहूँगी। लेकिन आपकी नीयत ठीक है, मन पे कंट्रोल है, तो वो ट्रिक आपने अपना ली तो आपको नींद नहीं आएगी सुबह। वो ट्रिक ये है, लेकिन बहना प्लीज़ उसको ध्यान से यूज़ करना, अपने मन पे कंट्रोल रख के, कि ट्रिक ये है कि आपको क्या करना है, जब भी आपको लगे कि सुबह उठते ही नींद आती है तो आपको सबसे पहले सुबह सोशल मीडिया का यूज़ करना है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। जैसे हम रात को सोशल मीडिया जब तक यूज़ करते रहते हैं हमारी नींद गायब रहती है, वैसे सुबह उठते ही आपको नींद अपनी गायब करनी है तो ये ट्रिक आप अपना सकते हैं कि व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम जो भी आप चलाना चाहते हैं, लेकिन दस मिनट के लिए। दस मिनट बाद आपको अपने मन पे कंट्रोल रख के उसको बंद करना होगा। यकीन मानिए दस मिनट में आपकी नींद उड़ जाएगी, क्योंकि आपको किसी के फोटो दिखाई देंगे, किसी पे आप कमेंट करोगे और खुद पे आए हुए कमेंट को आप रीड करोगे तो कहीं ना कहीं आपका माइंड एक्टिव हो जाएगा और पढ़ाई के लिए शायद वो अभी अच्छे से यूटिलाइज आप कर पाओ टाइम। और यहाँ पे मेरी सिस्टर और उनकी फैमिली जा चुकी है और मैं छोटी गुड़िया को बहुत मिस कर रही थी, क्योंकि मेरी कोई बेटी नहीं है, बेटा ही है, तो कहीं ना कहीं वो कमी ना जो मेरी छोटी बहन की गुड़िया है वो पूरी कर देती है। जब भी उसको मैं अपनी गोदी में लेती हूँ तो लगता है कि मेरी बेटी है और मतलब ना एक लगाव सा है और अपनी छोटी बहन से भी लगाव है, तो थोड़ा सा टची मोमेंट्स थे यहाँ पे। लेकिन फिर थोड़ा सा गाने सुन के मैंने अपने मूड को चेंज किया, क्योंकि अभी जो सपना देखा है उसमें अभी चाहे आप इमोशनल कभी हो जाओ या कैसे भी हो जाओ, आपको अपने माइंड को चेंज करना होता है, कोई दूसरा नहीं आएगा आपका माइंड माइंड चेंज करने के लिए, आपको खुद ही करना पड़ेगा। तो अपने तरीके आप ढूंढ सकते हो, क्योंकि बहुत सारे मेरे पास कमेंट आते हैं कि बहुत बार इमोशनल हम हो जाते हैं, मतलब सिचुएशन किसी की भी कैसी भी हो सकती है, तो यार मूड आपको अपना ठीक करना है, कोई दूसरा आपका मूड ठीक करने नहीं आएगा। किसी ने कमेंट किया है कि क्या मैं प्रेगनेंसी में पाँच घंटे की नींद लेके मतलब पढ़ाई कर सकती हूँ। शायद उन्होंने पढ़ाई का मेंशन नहीं किया, लेकिन उन्होंने पढ़ाई के लिए ही बोला हुआ है, नहीं तो आप इतनी नींद क्यों कम करेंगी। तो देखिए डियर, अगर आप पढ़ाई के लिए पाँच घंटे की नींद करना चाहते हैं प्रेगनेंसी के टाइम पे, तो मैं ये एडवाइस बिल्कुल भी नहीं करूंगी, क्योंकि प्रेगनेंसी एक ऐसा फेज होता है जिसमें आपको मेंटली फिजिकली खुद को फिट रखना होता है और जो कि अपने आप में काफ़ी चैलेंजिंग होता है, और आप उसके साथ एक और चैलेंज ले रहे हो नींद वाला, और साथ के साथ एक और चैलेंज ले रहे हो पढ़ाई वाला। तो अगर आपकी पढ़ाई सात घंटे नींद पूरी करके और दिन में एक घंटे का नैप पूरी करके हो रही है तो फिर भी आप कर सकते हो। अगर नहीं, ऐसा नहीं है तो प्लीज़ मैं कहूँगी थोड़े टाइम के लिए पढ़ाई को छोड़ दो यार, आपको शायद मेरी एडवाइस ठीक लगे, नहीं लगे, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं एक जेन्युइन एडवाइस दे रही हूँ जो मैं अपनी बहन को भी देती कि अगर टाइम कम है और अपनी मदरहुड की जर्नी को एंजॉय करना है तो अभी अपने सपने को थोड़ा सा डाउन कर लो। प्रायोरिटी हर समय समय पे बदलती रहती है। कोई टाइम ऐसा भी आएगा कि जब आपका बेबी थोड़ा सा ग्रो कर जाएगा, आप अपने सपने को पूरा कर सकती हैं, क्योंकि ये जो ये फ़ेज़ है ये आपने खुद के लिए चुना है ना, क्योंकि आप इसमें बराबर के हिस्सेदार हैं, जिम्मेदार हैं, तो आप अपने बच्चे को कुछ ऐसा नहीं कर सकते हैं कि उसके हेल्थ पे कोई इफेक्ट पड़े। तो आप अपनी मदरहुड की जर्नी को एंजॉय करो, ये टाइम फिर कभी नहीं आने वाला लाइफ में।
में।
ओके, ये वो टाइम था जहाँ पे पार्टी प्लानिंग शुरू होती है। एक्चुअली ये अभी चलेगी यूट्यूब की पार्टी एकदम से अचानक से कहाँ से। तो जी हाँ, मेरे को अपनी फ्रेंड्स को पार्टी तो देनी थी, बहुत दिनों से ये सब चला हुआ था कि हाँ यार पार्टी करेंगे पार्टी करेंगे, लेकिन आज ही करेंगे ऐसा कुछ सोचा नहीं था। लेकिन मौसम अच्छा था और बेटा स्कूल से आते ही जब आ रहे थे हम तो उसने पार्क में अपने फ्रेंड्स को देखा तो वो जिद पे अड़ गया। मेरे को ये था कि मुझे अपनी पढ़ाई करनी है, मैं उसको मना कर रही थी लेके जाने से, लेकिन वो मेरे को लेके चला गया पार्क में। फिर वहाँ बैठे बैठे फिर से प्लानिंग बन गई आज ही पार्टी करने की। तो बस वही सब पार्टी, मतलब थोड़ी सी पिज्जा पार्टी बच्चों के लिए, अपनी फ्रेंड्स के लिए, छोटी सी पार्टी, ज़्यादा बड़ी पार्टी नहीं, लेकिन जो भी था मूड अच्छे से फ्रेश हुआ, रिफ्रेश हुआ। और आजकल थोड़ा सा मतलब पार्टी पार्टी चल रही है। एक दिन और हुई थी ना, आपने व्लॉग में देखा होगा, तो आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे UPSC Aspirant है जो मतलब सीरियस ही नहीं है, मतलब पार्टियों में ही चली जा रही है। तो यार मतलब कोई ना कुछ कुछ ऐसा चलता है, क्योंकि मैं खुद को मैं सोचती हूँ कि मुझे ना सोशली पूरा कट भी नहीं करना है, लेकिन ज़्यादा इन्वॉल्व भी नहीं रहना है, एक बैलेंस लाइफ बना के चलनी है। लेकिन हाँ अभी थोड़ा सा फ्रिक्वेंट हो गया, लेकिन अभी मैंने डिसाइड किया कि थोड़ा सा हम गैप लेंगे और अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा फोकस करेंगे। लेकिन मैंने उस दिन को बहुत एंजॉय किया जब पहले पार्टी करी थी, और आज वाले दिन को भी बहुत एंजॉय किया। जो मैं करती हूँ वो हंड्रेड परसेंट करती हूँ, नहीं तो नहीं करती हूँ। इसलिए बस पार्टी खत्म होने के बाद फिर सोचा था थोड़ी पढ़ाई करेंगे, लेकिन बच्चे की पढ़ाई भी करवानी थी, तो बस वही सब चीज़ें चल रही हैं।
उसके बाद आ जाते हैं हस्बैंड और ये था सरप्राइज़ क्योंकि हस्बैंड सुबह गए थे जालंधर और उनका था नहीं आज आने का प्लान, लेकिन फिर एक सरप्राइज़ मिला, अच्छा लगा, नहीं तो घर थोड़ा सा खाली खाली सा लग रहा था और मतलब अच्छा था ये वाला सरप्राइज़। तो ये वाला था जो सरप्राइज़ मुझे मिला था। तो मैंने अपनी तीनों कंडीशन आपको बता दी कि इमोशनली भी था, अनप्रिडिक्टेबल भी था और फिर सरप्राइजिंग भी था। तो ऐसा रहा कुछ आज, मतलब आज का दिन। लेकिन रात को पढ़ाई करेंगे ज़रूर, क्योंकि यार मतलब पढ़ाई में मेरी जान बसती है, पता नहीं मुझे क्यों पढ़ना अच्छा लगता है।
हाँ, किसी का एक थोड़ा सा ना लंबा कमेंट था मेरे पास, उसको मैं थोड़ा सा छोटा करके बता रही हूँ और उनको मैं रिप्लाई भी इस कमेंट के जरिए दे दूंगी। उन्होंने लिखा है कि मेरे हस्बैंड की इनकम नहीं है और पापा के घर वो रहती हैं, भाई भाभी बहन किसी का सपोर्ट नहीं है, इसलिए खर्चा चलाने के लिए उन्होंने ट्यूशन स्टार्ट किया, लेकिन छः महीने हो गए, दो ही बच्चे आए हैं, तो उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हस्बैंड भी वापस बुला रहे हैं, लेकिन हस्बैंड के पास वो जाना नहीं चाहती बेटी के लिए, क्योंकि हस्बैंड की कोई इनकम नहीं है। तो डियर मेरा किसी के पर्सनल मामले में कुछ बोलने का बनता तो नहीं है, लेकिन जहाँ पे बात है आपके पढ़ाई करने की या फिर आपके जॉब करने की, तो उसमें मैं बोलूँ कि अगर आपके पास बच्चे नहीं आ रहे हैं तो आप ना अ, अपनी कमी को सुधारिए, क्योंकि कहीं ना कहीं देखो दो सिचुएशन हो सकती हैं, या तो बच्चे वहाँ पे आसपास हो ही ना जिनको ट्यूशन चाहिए हो, जिनको ट्यूशन की नीड हो, वो एरिया ऐसा ना हो, या फिर ऐसा हो सकता है कि कहीं ना कहीं पढ़ाई पढ़ाने के तरीके में थोड़ी सी कमी हो। क्योंकि मैं बिल्कुल ना सीधी बात करती हूँ यार, दो ही मतलब कंडीशन मुझे लगी। और अगर दूसरे वाली कंडीशन है कि मतलब आप अपनी कमी सुधार सकते हैं, देखिए कमियां कहीं ना कहीं होती हैं, क्योंकि नहीं तो एक बच्चा दो बच्चा छः महीने आते हुए तो तीसरे या चौथे बच्चे को तो खींच के ला ही सकता है। वो एक एडवर्टाइजमेंट वाला काम होता है, मतलब ये प्रमोशन होता है कि भैया ये यहाँ पे ट्यूशन है, बहुत अच्छा ट्यूशन है, वो वाली चीज़।